हाँ जी, आज हम डिस्कस करेंगे सस्ते mobile charger घातक भी हो सकता है। बहुत सारे न्यूज़ आजकल कि किसी का मोबाइल फ़ोन बस्ट कर गया, किसका फायर हो गया, वो सब क्यों होता है, इसका कारण क्या है और कैसे वो घातक हो सकता है, उसके बारे में हम थोड़ा ज़्यादा जानकारी लेंगे। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ UC Patnaik. उम्मीद करता हूँ आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा। नाउ चलते हैं आज के टॉपिक पर। मुख्य रूप से इसके तीन कारण होते हैं, बैटरी, चार्जर और कवर। cell phone में जो चार्ज हो रहा है वो है बैटरी, उसको lithium Ion battery बोलते हैं। इसका एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है, वो अगर वो ठीक तरह ध्यान ना दिया जाए वो घातक बन सकता है। कैसे कि होता है क्या, जो बैटरी है, आप अगर विकिपीडिया में जाएंगे वो बोलता है कि 45 डिग्री से ऊपर इसका temperature आगे नहीं बढ़ना है। इसका एक ही प्रॉब्लम है, 45 डिग्री सेंटीग्रेड से इसका अगर चार्जिंग के टाइम बढ़ गया तो ये ब्लास्ट भी कर सकता है। तो वो क्यों 45 डिग्री से ऊपर जाता है, कौन उसके लिए जिम्मेदार है, इसके बारे में ज्यादा जानकारी लेंगे। आप देखे होंगे, आप अगर कोई कोल्ड रीजन को जाएंगे वहां चार्जिंग टाइम ज्यादा लगता है, क्योंकि उधर क्या होता है, हम टेक्निकली बोलते हैं उसको, एक इंटरनल रेजिस्टेंस जो है वो बढ़ जाता है, इसलिए चार्जिंग टाइम ज़्यादा लेता है, मतलब करंट कम लेता है, करंट कम लेने से वो ज़्यादा टाइम चार्जिंग लग जाता है। अगर समर में आप यूज़ करते हैं, कहीं हॉट एरिया में यूज़ करते हैं, वहाँ बहुत जल्दी चार्जिंग हो जाता है और उसके हिसाब से temperature भी बढ़ता है। temperature ही इसका सारा प्रॉब्लम है। सो इसीलिए जो lithium Ion battery use हो रहा है हमारे cell phone में, इसका प्रोटेक्शन बहुत जरूरी है। तो ये हमारे मोबाइल फोन में क्या होता है, सारे प्रोटेक्शन दिया हुआ है, उसके अलावा बैटरी के अंदर भी प्रोटेक्शन सर्किट है। जो सस्ते सस्ते बैटरी आते हैं, कभी कभी उसमें प्रोटेक्शन सर्किट नहीं रहता है। वो सोचते कि cell phone में तो प्रोटेक्शन सर्किट है तो हम क्यों देंगे प्रोटेक्शन सर्किट, वो होता है मेन प्रॉब्लम। उसमें क्या होता है, अगर चार्जर कुछ प्रॉब्लम दिया और जो बैटरी है सस्ते बैटरी है तो वो बहुत सारा प्रॉब्लम कर सकता है, मतलब बस्ट भी हो सकता है। तो आजकल जो न्यूज़ निकलते हैं cell phone battery बस्ट हो रहा है, उसका कारण यही है। चार्जर में रहता क्या है, चार्जर में एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट रहता है और जो हमारे मोबाइल फोन 5 वोल्ट की रिक्वायरमेंट रहता है वो 5 वोल्ट वहां से मिलते हैं। तो 5 वोल्ट तो मिलता है, तो फिर बहुत सारे मोबाइल हम देखेंगे वीडियो में आगे जाके, 5 वोल्ट तो मिलता है तो फिर घातक क्यों हो सकता है भाई? उसका रीजन है। जब आप उसकी थोड़ा ज्यादा जानकारी लेंगे और देखेंगे वो सब क्या है। और इसका एक एजिंग फैक्टर है। एजिंग फैक्टर मतलब आप लोग देखे होंगे हमारे जो cell phone battery है, जो cell phone में लगा हुआ रहता है, वो 2-3 साल मुश्किल से जाता है, बट एक्चुअली उसको बहुत ज्यादा जाना चाहिए। उसका रीजन पता है क्या? इसका रीजन है, हम जो कवर यूज करते हैं cell phone में, जब मैन्युफैक्चरर वाला तो कभी कवर के लिए उसको बनाया नहीं था, तो और हम जब कवर लगा देते हैं क्या होता है, इसका जो हीट है ना वो हीट डिसिपेट नहीं होता है, मतलब हीट इसका बाहर नहीं जाता है, वो कवर के अंदर रह जाता है। तो बैटरी का temperature बढ़ता है, तो बैटरी का temperature बढ़ा मतलब बैटरी का लाइफ बहुत कम हो जाता है। आप हैरान हो गए सुन के, अगर आप बिना कवर यूज करेंगे आपका बैटरी डबल the life दे सकता है। हाँ जी। और then एक बात रहा, आप देखे होंगे एयरपोर्ट में जाओगे, कहीं भी जाओगे, आप बोलते हैं जो power bank आप अलग से रखो, power bank check in baggage में मत भेजो। इसके कारण क्या है पता? इसके कारण है कि उसके अंदर भी lithium Ion battery रहता है। अगर कुछ हुआ वो lithium ion battery at least cabin के अंदर कुछ होता है तो कुछ पता चले, अगर केबिन के अंदर नहीं है और कैरेज में है वहां आग भी लग सकता है। तो इसीलिए उसको बोलते हैं कि आप इसको चेक इन बैगेज में नहीं देना है।